हाँ तो hello my dear friends and students, सबसे पहले तो आप लोगों का study lobby में स्वागत है। Study lobby जो है आप लोगों के लिए हमेशा जो है तत्पर है, किस लिए? कंपटीशन की तैयारी के लिए, ठीक है। तो मैं आप लोगों को जो है study lobby के द्वारा एसएससी कंपटीशन या रेलवे का हो, हाँ, किसी तरह का भी कंपटीशन हो, उस पर आधारित सवालों को मैं आपके, आपको सॉल्व करूंगा। और यदि आप मेरे सॉल्यूशन को देखेंगे तो आपको कहीं दूसरे जगह देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा दोस्तों। तो सबसे पहले आज चलते हैं time and distance का chapter शुरू करते हैं, यानी समय और दूरी। और समय और दूरी में जो हमारा बेसिक फार्मूला है सबसे पहले उसको देखते हैं। उसके बाद जो है हमें ट्रिक को भी साथ लेकर चलना है, क्योंकि ट्रिक ही अभी हमारे जीवन के लिए मेन लक्ष्य है, क्योंकि ट्रिक नहीं रहेगा तो हिसाब जल्दी में नहीं बनेगा। हमें जल्दी हिसाब बनाने के लिए ट्रिक की बहुत ज़रूरत है। इसीलिए सबसे पहले चलो थोड़ा सा बेसिक पर ध्यान देते हैं। Time and distance में जो है दोस्तों सबसे पहले मेन आता है दूरी। तो दूरी बराबर होता है हमारा चाल गुना समय, ठीक है। और समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, और चाल बराबर होता है बराबर क्या होगा हमारा दूरी बटे चाल बराबर होगा दूरी बटे समय, और समय बराबर क्या होगा दूरी बटे चाल। तो इन ये तो तीनों सूत्र जो है बेसिक है, ठीक है। अब जैसे मान लो, मान लो किसी कार की चाल जो है, कार की चाल दिया हुआ है 40 के एम प्रति एच। 40 के एम प्रति एच का मतलब दोस्त क्या हुआ कि एक घंटे में वह कार जो है 40 किलोमीटर जाएगी, इसीलिए इसका शॉर्ट फॉर्म हो गया 40 के एम प्रति एच। मान लो किसी का चाल है आपका 30 एम बाय एस, 30 एम बाय एस, तो इसका मतलब क्या हो गया कि एम मीन्स हो गया यहाँ पर मीटर और एस मीन्स हो गया हमारा सेकेंड, यानी कार की चाल जो है 30 मीटर प्रति सेकेंड है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको ये समझना है कि यदि किलोमीटर में है तो वो हमेशा घंटा में दिया हुआ रहता है, और मीटर में यदि दिया हुआ हो तो उसका जो है समय सेकेंड में दिया हुआ रहता है। तो इसीलिए के एम के प्रति एच लगता है और एम के प्रति एम बाय एस लगता है। और मान लो इसका चाल जब है आपका कितना 40 के एम प्रति एच, और समय आपका है, समय आपका है डेढ़ घंटा, कितना है डेढ़ घंटा। डेढ़ घंटा का मतलब 60 और 30 यानी 90 मिनट हो गया। तो यहाँ पर आपका चाल दिया हुआ है और समय दिया हुआ है, तो हमें क्या निकालना है तो दूरी। तो दूरी बराबर हमारा सूत्र क्या होता है, दूरी बराबर चाल गुना समय, यानी ये क्या कर देंगे 40 गुने डेढ़ का मतलब क्या हुआ एक दो दो एक तीन बटे दो, यानी तीन बटे दो घंटा।
तो इसको जब हम दो से कटाएंगे तो हो जाएगा बीस दूनी चालीस, यानी बीस तिया साठ के एम जो है वो दूरी तय किया। ठीक है, कहने का मतलब जब कार की चाल जो है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा है तो वह कार जो है डेढ़ घंटे में कितना दूरी तय किया, साठ किलोमीटर। अब मान लो यदि कार की चाल है तीस मीटर प्रति सेकेंड, तीस मीटर प्रति सेकेंड कार की चाल, ये दूसरा चाल आपको दिया हुआ है और समय आपको दिया हुआ है, समय दिया हुआ है आपको पैंतालीस, समय जो है चलो पैंतालीस सेकेंड दिया हुआ है। हाँ, तो इसका जो है चाल इतना हुआ है और समय आपको दिया हुआ था कितना, एक पूर्णांक एक बटे दो घंटा, और चाल आपका ये है, तो दूरी हम निकाल लिए, कितना निकाल लिए, साठ किलोमीटर। यानी कि जब कार की चाल जो है, कहने का मतलब चालीस के एम प्रति एच है, तो डेढ़ घंटा में वह साठ किलोमीटर की दूरी तय करेगा। अब मान लो यदि कार की चाल आपको दिया हुआ है तीस एम बाई एस, कितना दिया हुआ है, तीस एम बाई एस, और उसका समय आपको दिया हुआ है कितना, नब्बे सेकेंड, नब्बे सेकेंड, ठीक है, नब्बे सेकेंड दिया हुआ है, तो उसका उस समय जो है हमारा दूरी क्या हो जाएगा, तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुना समय, यानी तीस एम बाई एस और गुना समय कितना, नब्बे एस, कितना हो जाएगा, तो तीन नौ तिया सत्ताईस, यानी सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ क्या हो गया हमारा मीटर, सत्ताईस सौ मीटर जो है वो कार दूरी तय करेगा। और दोस्तों आपको याद है कि एक के एम बराबर कितना होता है, एक के एम बराबर होता है हमारा एक हज़ार मीटर, एक के एम बराबर कितना होता है, एक हज़ार मीटर। तो कितना हुआ, दो किलोमीटर सात सौ मीटर, दो किलोमीटर और सात सौ मीटर का दूरी तय करेगा। कब, जबकि कार की चाल है तीस मीटर प्रति सेकेंड, वो नब्बे सेकेंड में जो है सत्ताईस सौ मीटर की दूरी तय करेगा। तो इस तरह से दोस्तों, तो यदि चाल और समय दिया हुआ हो तो हम दूरी निकाल सकते हैं। अब चलते हैं, मान लो समय और दूरी और चाल, तो दूरी और चाल यदि आपको दिया हुआ हो तो आपको समय निकालना है। तो कैसे निकालना है, मान लिया जाए कि आपको जो है दूरी दिया हुआ है, दूरी दिया हुआ है आठ सौ के एम, ठीक है, आठ सौ के एम की दूरी तय करना है, और कार की चाल जो है, कार की चाल जो है वो है 40 के एम प्रति एच। कितना है? 40 के एम प्रति एच। तो यदि इतना दूरी 800 किलोमीटर की दूरी वो कार कितने समय में पार करेगी, तो हम समय कैसे निकालेंगे? समय बराबर दूरी बटे चार, यानी 800 बटे चालीस। ठीक है, ये जीरो जीरो जब हम कटा देंगे तो चार से कट जाएगा हमारा कितना, 20, यानी कि 20 कितना, 20 घंटे में वो दूरी जो है तय कर लेगी कार। ठीक है, और उसी तरह से दूरी और समय आपको यदि दिया हुआ हो तो आप उसका चाल निकाल सकते हैं। कैसे? अब देखो, मान लो आपको दूरी दिया हुआ है, दूरी दिया हुआ है 600 के एम, ठीक है, 600 के एम, और समय जो है 600 के एम की दूरी जो है वो कार जो है आप क्या कहते हैं तीन घंटे में, तीन घंटे में कवर करती है, यानी पार कर जाती है 600 किलोमीटर की दूरी। तो उस समय आपको पूछे कि चाल क्या होगा, तो चाल बराबर क्या हो जाएगा हमारा, चाल बराबर दूरी जैसे हमारा 600 है और तीन घंटा है, तीन से हम भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः, यानी क्या हो गया 200 के एम प्रति एच, 200 के एम प्रति एच, यानी उसका चाल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे 200 के एम प्रति एच कार का चाल नहीं होता, लेकिन यदि आपको इस टाइप से सवाल दे दे तो उस समय हमारा चाल क्या आ जाएगा, 200 के एम प्रति एच। वैसे कार या गाड़ी की चाल क्या होती है, कितना मैक्सिमम 60 के एम प्रति एच, ठीक है, मैक्सिमम 60 होगा। और उससे ज़्यादा वैसे रेलगाड़ी का चाल क्या होता है, 120 के एम प्रति एच। ठीक है, ये हुआ रेलगाड़ी का। और ये हो गया आपका कार वगैरह, क्या कहते हैं, बस वगैरह का। ठीक है, अब हवाई जहाज़ का चाल क्या हो जाएगा, हवाई जहाज़ का चाल क्या हो जा हो जाता है, वो चलता है 600 के एम प्रति एच। कहने का मतलब एक घंटे में हवाई जहाज़ जो है 600 किलोमीटर तक जा सकती है। हालांकि इससे भी फास्ट अब आज के जगह ज़माने में संभव हो गया है, लेकिन इसका एक सामान्य लिमिट है कि एक घंटे में कम से कम वो जो है 600 किलोमीटर जा सकती है। तो इस तरह से दोस्तों, तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए, दूरी बराबर चाल गुना समय, इस chapter time and distance में। दूसरा समय बराबर दूरी बटे चाल, और तीसरा चाहिए चाल बराबर दूरी बटे समय। ये जो है तीनों हमारा बेसिक फार्मूला है। अब चलते हैं इससे थोड़ा हट करके।
हाँ तो दोस्तों अब देखो ये इस टाइप का यदि रहे, ये दूसरा हम क्या कहते हैं, दूसरा फार्मूला बेसिक ही है, इसको आप थोड़ा सा देखिए। ये कह रहा है कि यदि ए तथा बी की चालों का अनुपात यदि एक्स और वाई हो, मान लो दो कार है ए और बी, और दोनों के चालों का अनुपात जो है एक्स अनुपात वाई है, ए का चाल एक्स है और बी का चाल वाई है, और एक ही दूरी तय करने, एक ही दूरी तय करने में इसके द्वारा लिए गए समय का अनुपात, समय का अनुपात क्या हो जाएगा, y अनुपात x, यानी उल्टा हो जाता है। ठीक है दोस्तों, यानी कि ए की चाल यदि ए की चाल, ए की चाल जो है कितना है x, और बी की चाल क्या है, बी की चाल है y। ठीक है, और दोनों, दोनों कार जो है एक ही दूरी तय करता है, यानी निश्चित है कि एक इतना किलोमीटर की दूरी दोनों ता-, दोनों कार जो है तय करती है। तो उस समय जो है उस, उसके द्वारा यानी कार द्वारा लिए गए समय का अनुपात क्या हो जाएगा, तो ए, ए कार के लिए समय क्या हो जाएगा हमारा, वाई हो जाएगा, और बी कार के लिए, बी कार के लिए समय क्या हो जाएगा हमारा एक्स। कहने का सेंस यही है, यदि ए की चाल, ए कार की चाल एक्स के एम प्रति एच है और बी की चाल है वाई के एम प्रति एच, तो ए कार के लिए क्या समय लगेगा, वाई घंटा, उसको वही दूरी तय करने में, और बी कार के लिए कितना समय लगेगा, ये हमारा एक्स घंटा लगेगा। यही कहने का सेंस यही है कि यदि ए तथा बी की चालों का अनुपात एक्स अनुपात वाई हो और एक ही दूरी तय करने में इसके द्वारा लिए गए समय का क्या अनुपात होगा, वाई अनुपात एक्स होगा। दोस्तों इस चीज़ को आप गौर रखिएगा, ठीक है, कि यदि दो कार है उसका चाल एक्स और वाई है, तो दोनों कारों द्वारा जो एक ही दूरी तय किया गया है तो दोनों कारों को वहाँ तक पहुँचने में क्या समय लगेगा, तो जो कि, जो कि बी कार की चाल है वही समय जो है वही समय लगेगा उसको ए कार को वहाँ तक पहुँचने में, और ये, ये जो है एक्स जो है जो ए का है वो उसको उतना समय लगेगा बी को, है ना। यदि उसका चाल का अनुपात एक्स अनुपात वाई है तो समय का अनुपात होगा वाई अनुपात एक्स दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ों को आप जो है याद रखिए। अब देखो, देखो, देखो तीसरा, तीसरा ये चीज़ है कि यदि किलोमीटर प्रति घंटा को यानी के एम प्रति एच को यानी के एम प्रति एच को यदि हम एम बाय एस में यानी मीटर प्रति सेकेंड में बदलते हैं तो वैसे स्थिति में हमें क्या करना पड़ेगा, पाँच बटे अठारह से अठारह से गुना करना पड़ता है, गुना करना पड़ता है। ये भी मेन फैक्ट्स है for for solve the problem. यानी हम हिसाब को जब बनाते हैं तो किसी का क्या कहते हैं के एम प्रति एच में दिया हुआ है और किसी का मीटर प्रति सेकेंड में दिया हुआ है, तो ऐसी स्थिति में हम दोनों को सेम करते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ आप याद रखिए कि किलोमीटर प्रति घंटा को यदि हम मीटर प्रति सेकेंड में बदलेंगे तो उसको जो है पाँच बटे अठारह से क्या करेंगे हम गुना करते हैं। और अगला टिप्स देखो, अगला टिप्स क्या है कि यदि मीटर प्रति सेकेंड को एम बाय एस को यदि हम के एम प्रति एच में बदलेंगे में बदलेंगे तो उसके लिए क्या करेंगे, जैसे इसमें पाँच बटे अठारह से गुना किए, यहाँ पर अठारह बटे पाँच से से गुना करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, याद रखना कि देखो ये के एम प्रति एच है, ये बड़ा इकाई है, और ये जो एम बाय एस है ये छोटा इकाई है। यानी बड़े इकाई से जब हम छोटे इकाई में कन्वर्ट करते हैं तो पाँच बटे अठारह से गुना करते हैं। अब देखो यहाँ पर ये छोटा इकाई है एम बाय एस को जब के एम बाय एच में परिवर्तित करते हैं तो उसके लिए अठारह बटे पाँच से क्या करते हैं, गुना करते हैं। ये भी आपका फैक्ट है दोस्तों, इसको आप जो है याद रखिए। जब हम आपका एक्सरसाइज शुरू करेंगे तो उसमें इस सब सारे चीज़ों का योगदान रहता है। ठीक है, चलिए तो अब एक सवाल पर चलते हैं जिसको कि आपके सामने हम बताने जा रहे हैं। अब देखो दोस्तों, एक स्पेशल ट्रिक है, स्पेशल ट्रिक है, चलो उसको ही देख लेते हैं। कि स्पेशल ट्रिक ये है कि अगर दो चाल एक्स और वाई से समान दूरियाँ तय की गई हो तो औसत चाल बराबर हमारा हो जाएगा टू एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई। देखो दोस्तों, इसमें कंडीशन दिया हुआ है कि दो चाल है एक्स और वाई से क्या किया गया है, समान दूरी तय की गई है। हाँ, तो वैसे स्थिति में औसत चाल बराबर क्या हो जाएगा हमारा, टू एक्स वाई बटे x plus y. As for example low, as for example एक है कि एक आदमी पोस्ट ऑफिस तक दूरी तय करने के लिए क्या करता है कि यहाँ से जाता है चार के एम प्रति एच से, ठीक है, पोस्ट ऑफिस तक, यानी पी एस, यहाँ तक पोस्ट ऑफिस तक जाने में एक आदमी जो है क्या करता है, चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है। और वो, वो क्या करता है फिर, फिर उसी पथ पर वो इधर से जब लौटता है तो वो जो है तीन के एम प्रति एच की चाल से लौट जाता है। यानी कि ये यहाँ इधर से जाता है चार के एम प्रति एच से और उधर से पोस्ट ऑफिस जो है तीन के एम प्रति एच से लौट आता है, ठीक है। और अगर उसको पूरी दूरी तय करने में, यहाँ से यहाँ तक जाने में, फिर यहाँ से यहाँ तक जाने में उसको कुल जो है समय साढ़े तीन घंटा लगता है। कुल समय कितना लगता है? साढ़े तीन घंटा, ठीक है। तो ऐसे स्थिति में आपको पूछा, पूछ दिएगा कि कुल कितने मीटर तक चला, कुल कितने मीटर तक ये चला। तो यहाँ पर अभी तो हमको दूरी पता नहीं है, सिर्फ चाल पता है कि इधर से चार किलोमीटर प्रति घंटा गया और उधर से तीन किलोमीटर प्रति घंटा आ गया, लेकिन ये तो पता नहीं है कि कितना दूरी उसने तय किया है। लेकिन ये पता है कि उसको जाने और आने में दोनों में मिला करके साढ़े तीन घंटा का समय लगा है। तो ऐसे स्थिति में हम सबसे पहले औसत चाल निकाल लेंगे। औसत चाल बराबर क्या हो जाएगा हमारा, क्या है, टू एक्स वाई, ठीक है। तो दो गुना एक्स इधर से जाने में उसको चार, उधर से आने में उसको तीन बटे एक्स प्लस वाई, यानी चार जोड़ तीन। कहने का मतलब क्या हो जाएगा कि दो गुना चार तिया बारह बटे चार तीन सात, कितना हो गया चौबीस बटे सात। चौबीस बटे सात जो है उसका औसत चाल हुआ के एम प्रति एच, ठीक है। चाल हमका हमें निकल गया और समय दिया हुआ है तो दूरी हम इससे निकाल सकते हैं। दूरी बराबर चाल गुना समय, यानी चौबीस बटे सात और गुना कितना ये हो जाएगा, तीन दूनी छः, एक सात बटे दो, सात बटे दो, सात सात कैंसिल हो जाता है, दो से हमारा कितना हो जाएगा बारह, यानी कि वो उसने कितना दूरी तय किया बारह किलोमीटर, ठीक है। इधर से जाने और उधर से आने में कितना दूरी तय किया उसने, बारह किलोमीटर का दूरी किया तय किया दोस्तों। तो इस तरह से इस फार्मूला का हम उपयोग कर सकते हैं। बड़े कि उसको समान दूरियां तय कर की करनी हो तो उसमें हम इस फार्मूले का अप्लाई करना है। और यदि चाल जो है मान लो तीन तरह का हो, एक्स हो, वाई हो और जेड हो, हाँ, तो वैसे स्थिति में भी हमारा औसत चाल हो जाएगा, क्या हो जाएगा हमारा three X Y Z plus X Y plus Y Z plus Z X, इस तरह से तीन तरह का चाल भी हो तो उस तरह से भी, भी हम औसत चाल निकाल करके और उसके बाद समय यदि दिया हुआ हो तो हम क्या कहते हैं, दूरी निकाल सकते हैं। ठीक है, अब चलते हैं अगले पड़ाव पर। अब देखो दोस्तों, एक दूसरा स्पेशल ट्रिक है। क्या है कि यदि कोई व्यक्ति अलग-अलग गति से अलग-अलग समय तक एक निश्चित दूरी तय करता हो तो पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत गति क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी कुल तय की गई दूरी और कुल लगा समय। ठीक है दोस्तों, इसको आप अच्छी तरह से समझें कि कोई व्यक्ति अलग-अलग गति से, माने अलग-अलग चाल से और अलग-अलग समय तक, अलग-अलग समय तक एक निश्चित दूरी तय करता हो तो पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत गति हो जाएगी कुल तय की गई दूरी और उसके बाद कुल लगा समय। एज फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक देता हूँ कि यदि कोई व्यक्ति 600 किलोमीटर की दूरी रेल द्वारा 80 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से, ठीक है, और उसके बाद 800 किलोमीटर की दूरी जहाज़ द्वारा 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से और 500 किलोमीटर की दूरी जहाज़ द्वारा कहते हैं 400 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करता है। यानी क्या करता है, कोई व्यक्ति जो है तीन तरह से वो जो है दूरी, एक निश्चित दूरी तय करता है, तो इसी स्थिति में उसका औसत चाल क्या होगा। तो दोस्तों इसको हम कैसे बनाएंगे, सबसे पहले कुल तय की गई दूरी निकालेंगे, उसके बाद कुल लगा समय। तो चलो चलते हैं। सबसे पहले व्यक्ति जो है रेल द्वारा, है ना, रेल द्वारा जो है मान लो 600 के एम, 600 के एम, ठीक है, रेल द्वारा कितना जाता है, 600 के एम, 600 के एम जाता है, जबकि उसका चाल जो है, चाल कितना है, 80 के एम प्रति एच। यानी कोई व्यक्ति रेल द्वारा जो है 600 किलोमीटर वो चाहता है 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, ठीक है। अब देखो दूसरा जो है, दूसरा किससे तय करता हुआ, दूसरा है, दूसरा दूरी, दूसरा दूरी जो है जहाज से वो तय करता है। चलो जहाज द्वारा, जहाज द्वारा जो वो दूरी तय करता है वो कितना करता है, 800 किलोमीटर, ठीक है। और देख लेते हैं कि जहाज़ का जो चाल है उसका चाल कितना है, तो उसका चाल है 40 के एम प्रति एच, 40 के एम प्रति एच। ये दो दूरी तो तय कर लिया, एक रेल द्वारा, दूसरा जहाज़ द्वारा। और तीसरा क्या करता है व्यक्ति, तीसरा व्यक्ति जो है हवाई जहाज़ द्वारा, किसी के द्वारा, हवाई जहाज़ द्वारा, हवाई जहाज़ द्वारा जो वो दूरी तय करता है वो कितना दूरी तय करता है, 500 किलोमीटर। ये 500 के एम जो है हवाई जहाज़ द्वारा दूरी तय करता है, जबकि हवाई जहाज़ का जो चाल जो है वो है 400 किलोमीटर प्रति घंटा, 400 के एम के एम प्रति एच। अब देखो यही सवाल है हमारा दोस्तों कि रेल द्वारा 600 किलोमीटर दूरी तय करता है जबकि उसका चाल है 80 के एम प्रति प्रति एच, और जहाज़ द्वारा 800 किलोमीटर की दूरी करता दूरी तय करता है जबकि उसकी चाल क्या है 40 के एम प्रति एच, और हवाई जहाज़ द्वारा जो है वो 500 किलोमीटर की दूरी करता है दूरी तय करता है जिसका चाल है 400 के एम प्रति एच। ये तीन चीज़ आपको दिया हुआ है। तो कह रहा है कि औसत गति क्या होगा, तो औसत गति हमें क्या कैसे निकालेंगे, औसत गति तभी निकालेंगे जब कुल दूरी हमें प्राप्त हो जाए और कुल समय प्राप्त हो जाए। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि कुल दूरी क्या हो जाएगा हमारा, कुल दूरी हो जाएगा कितना, आठ छः चौदह और चौदह पाँच उन्नीस सौ किलोमीटर कुल दूरी हो गया, जो कि तीनों से रन किया, आठ छः चौदह पाँच उन्नीस सौ किलोमीटर ये हो गया हमारा, क्या हो गया, कुल दूरी हो गया, ठीक है। और उसके बाद उसके बाद जो है कुल समय, तो समय बराबर क्या होता है दोस्तों, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल। तो अब देखते हैं कि रेल द्वारा उसको कितना समय लगा, तो दूरी है हमारा कितना, 600 बटे अस्सी कर देंगे, ठीक है। तो ये जीरो जीरो कट जाएगा, ठीक है। जीरो जीरो जब ये कट जाता है तो कितना, इसको हम चार से चार से कटाएंगे, चार दूनी आठ और पंद्रह चौके साठ, यानी कितना हुआ पंद्रह बटे दो घंटा। यानी कि 600 किलोमीटर दूरी तय करने में रेलगाड़ी द्वारा उसको पंद्रह बटे दो घंटा समय लग गया। अब चलते हैं जहाज़ द्वारा, तो जहाज़ द्वारा उसको कितना समय लगा भाई, आठ सौ बटे चालीस, यानी कि आठ सौ बटे क्या चालीस कटा देंगे, ये हो जाएगा चार दूनी आठ यानी बीस, कितना हो गया इसको बीस घंटा लग गया। अब चलते हैं हवाई जहाज़ द्वारा, ये 500 किलोमीटर का दूरी है, 500 बटे उसका चाल है 400, तो ये जीरो जीरो कट गया, कितना पाँच बटे चार घंटा लग गया। हाँ, तो यानी कि उसको टोटल समय उसको तो हमें जोड़ना पड़ेगा, यानी कुल समय, कुल समय, तो कुल समय क्या हो जाएगा दोस्त, तो इसको हम कैसे करेंगे, सबसे पहले चलो जोड़ लेते हैं। तो पंद्रह बटे दो क्या करेंगे, पंद्रह बटे दो जोड़ बीस जोड़ पाँच बटे चार, तो इसका एलसीएम क्या हो जाएगा हमारा, चार हो जाएगा। दो से कितने बार में, दो दूनी चार, दो पंद्रह दूनी यहाँ पर हमारा तीस आ जाएगा। फिर यहाँ पर बीस है तो बीस चौक क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। फिर चार चार कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, पाँच। तो टोटल कितना हो गया, ये हो गया आठ तीन ग्यारह, कहने का मतलब एक सौ दस प्लस पाँच, एक सौ पंद्रह बटे चार हो गया घंटा, यानी कुल समय उसको जो है एक सौ पंद्रह बटे चार घंटा कुल उसको टोटल समय लगा। ठीक है, तो अब जो है हम क्या निका-, हमें क्या निकालना है, औसत गति। क्या निकालना है, औसत गति, औसत गति, औसत गति बराबर हमारा हो जाएगा कुल दूरी, यानी कि उन्नीस सौ बटे और उसके बाद कुल दूरी बटे कुल समय पंद्रह, एक सौ पंद्रह बटे चार है, तो इसको हम चार से यहाँ पर गुना कर सकते हैं ऊपर में। ठीक है, तो चलो पाँच से इसको कटाते हैं, तो पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, तेईस हो गया। पाँच से जब इसको कटाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्त, पाँच तिया पंद्रह तीन पंद्रह, और उसके बाद चार उन्नीस, तो चार चालीस, पाँच आठ है चालीस, पाँच आठ है चालीस, तीन सौ अस्सी। और तीन सौ अस्सी गुना जब हम चार करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच चौक, पाँच, चार गुना जीरो तो हो जाएगा हमारा जीरो, आठ चौक बत्तीस के दो बाकी तीन, और उसके बाद क्या हो जाएगा, चार तिया बारह, बारह तीन पंद्रह, यानी पंद्रह सौ बीस। कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ बीस बटे हमारा तेईस हो जाएगा। ठीक है, जब इसका हम पूर्णांक तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, छियासठ पूर्णांक दो बटे तेईस था, छियासठ पूर्णांक दो बटे तेईस के एम प्रति एच, यानी तीनों के चाल का एवरेज जो है वो हमारा कितना निकला, छियासठ पूर्णांक दो बटे तेईस के एम प्रति एच। तो दोस्तों इस तरह के सवाल को हम जो है शॉर्टकट में ऐसे तो समझाने के तरीके के लिए मैंने आपको लंबा प्रोसेस कर दिया, इसको आप शॉर्ट में बनाएंगे। ठीक है, सिर्फ इसका जो है क्या कहते हैं कुल दूरी और कुल समय, समय कैसे निकाले, समय दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल करके तीनों का समय निकाल करके ऐड कर दिए, उसके बाद औसत गति बराबर दूरी बटे टोटल जो है कुल समय निकाल दिए, तो हमारा चाल निकल जाता है दोस्तों। ठीक है, तो मैं आज आप लोगों को इतना ही बताता हूँ, फिर अगले वीडियो में फिर आपके लिए फिर नए क्या कहते हैं स्पेशल ट्रिक्स के साथ आपके पास उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। आप देखते हैं तो कम से कम लाइक शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। Thank you.